छत्तीसगढ़ विधानसभा में प्रदेश के विश्वविद्यालयों के शोधपीठ में गड़बड़ी का मामला गूंजा। बीजेपी विधायक अजय चंद्राकर ने शोधपीठ में फर्जीवाड़ा का मुद्दा उठाया। उन्होंने पूछा कि पिछले पांच सालों में प्रदेश में संचालित शोधपीठ की स्थापना का उद्देश्य क्या था, इसमें कितना सफल हुए, जिस पर बृजमोहन अग्रवाल ने कहा कि गठन का उद्देश्य पूरी तरह पूरा नहीं हुआ है। जब से शोधपीठों का गठन हुआ तब से ही इनमें पद रिक्त हैं। इस पर अजय चंद्राकर ने सवाल किया कि जब इन्होंने उद्देश्य पूरा नहीं किया तो तीन साल में एक सौ छियालीस करोड़ से ज्यादा की राशि अनुदान के तौर पर क्यों दी गई। मंत्री ने कहा कि विश्वविद्यालयों को अनुदान मिला है, शोध पीठों को कोई अनुदान नहीं दिया गया है। इतना ही नहीं, चंद्राकर ने कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता एवं जनसंचार विश्वविद्यालय रायपुर अंतर्गत कबीर विकास संचार अध्ययन केंद्र द्वारा प्रकाशित तीन किताबों संत कबीर का इतिहास, संत कबीर का छत्तीसगढ़ और कहत कबीर का हवाला देते हुए कहा कि संत कबीर पर एक साल में तीन किताब जादू से लिख दिए गए, कहां से छपवाई गई, कर्मचारी अधिकारी नहीं है तो छपाई कैसे हुई। इस पर मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने कहा कि जिन तीन किताबों को लिखा गया है वो मुझे भी लगता है कि जादू से लिखी गई है, इसके बारे में हम पता करेंगे।
संत कबीर का इतिहास 2021 में, संत कबीर का इतिहास छत्तीसगढ़ 2021 में, कहत कबीर 2021-22, बिना मुद्रक के, बिना अनुसंधान अधिकारी के, बिना स्टाफ के तीन किताबें लिख ली। एक ही साल में तीन किताब लिखने का विश्व रिकॉर्ड है ये। उसके चरण स्पर्श करूंगा यदि उसको विधानसभा में लाया जाए तो मैं। अब इनके पास अनुदान नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं दिया गया, तो आखिर ये छपवाई किसके गई और कोई स्टाफ नहीं तो इसके खर्चे कहां से हुए? तीन किताब उन्होंने छपवाई है, उसके पास कोई अधिकारी कर्मचारी नहीं, कुछ नहीं। एक साल में महान विद्वान ने तीन किताब लिख दी, संसार में कोई नहीं लिखा है तीन किताब एक साल में। तो एक साल में किस खर्चे से लिखा जब उसके पास एक रुपया पैसा नहीं है, अनुदान नहीं है, तो इसका खर्चा कौन उठाया शोधपीठ का? ये पूछ जानना चाह रहा हूं। शासन ने दिया या नहीं दिया, ये मेरा विषय नहीं है। विश्वविद्यालय ने दिया कि अपने जेब खर्च से किया, कि चंदा लेके किया, कि किसी एनजीओ ने अनुदान दिया, कि यूजीसी ने इसके लिए प्रोजेक्ट स्वीकृत किया, क्या कोई तो होगा, कुछ भी जादू से तो नहीं होगा ये।
माननीय अध्यक्ष महोदय, शासन के द्वारा इनकी छपाई के लिए किसी भी प्रकार का कोई अनुदान नहीं दिया गया है। इस बारे में शासन के पास में किसी भी प्रकार का कोई रिकॉर्ड नहीं है। जिस विद्वान के बारे में बात कर रहे हैं उन्हीं विद्वान ने अपने खर्चे से कहीं से पैसे मांगकर किस प्रकार से किया, इसके बारे में शासन को कोई जानकारी।
यही नहीं, शिक्षा मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने पूर्ववर्ती कांग्रेस सरकार पर आरोप लगाया कि शोध पीठों पर कोई काम नहीं किया गया। पांच साल छत्तीसगढ़ी और छत्तीसगढ़िया की बात करने वाले लोगों ने इन विभूतियों के नाम पर खाली भाषण दिए हैं। छत्तीसगढ़ के लोगों को गुमराह किया गया है। आने वाले समय में सारे शोध पीठों में सुचारू रूप से संचालन होगा। अपने ही विधायकों से बृजमोहन और चंद्राकर की तल्खी के बाद नेता प्रतिपक्ष चरणदास महंत ने भी इस मामले को लेकर तंज कसा। उन्होंने कहा कि विद्वान लेखक का नाम भी बता दीजिए, जिस जादू की बात की जा रही है, ये किताब अगर छपी है तो सदन में बंटवा दीजिए।
ये लेखन किया गया है कि इसे छाप भी दिया गया है, और जिस विद्वान व्यक्ति का नाम आप बार-बार ले रहे हैं कि जादू से कर दिया, तो उस विद्वान व्यक्ति का भी नाम बता दीजिए, विद्वान प्रश्नकर्ता, विद्वान मंत्री, तो विद्वान लेखक का भी नाम बता दीजिए जिसने लिखा है। और ये छपा है कि नहीं छपा है? छपा है तो हम लोगों को बंटवा दीजिए, नहीं छपा है तो यहाँ क्यों आया?
आरोप प्रत्यारोप के बीच विधानसभा अध्यक्ष Raman Singh को हस्तक्षेप करना पड़ा कि सवाल और जवाब देने वाले सदन के विशेषज्ञ एक साथ खड़े होकर सवाल जवाब कर रहे हैं, तो इस मामले की गंभीरता काफी बड़ी है। शोधपीठ में गड़बड़ी को लेकर सदन में हो रहे हंगामे के बीच एक बार फिर से सदन में छत्तीसगढ़ी और छत्तीसगढ़िया सरकार होने के पूर्ववर्ती सरकार के दावों और हकीकत का नजारा देखने को मिल गया। माना जा रहा है कि शोधपीठ के नाम पर हुई जमकर बंटरबाट पर आने वाले समय में साय सरकार बड़ा एक्शन ले सकती है। रायपुर से अजय सोनी की रिपोर्ट, छत्तीसगढ़ Tak.